दोस्तों नमस्कार आप सभी का स्वागत है रेल बेलरूस यूट्यूब चैनल पे और आज बर्फ पढ़ रही है तो मैंने सोचा चोटा सा वीडियो बना दूँ कि हमारी दिनचरिया की शुरुवात कैसी होती है मौसम दोस्तों ऐसा है सब तरफ सफेदी की परत चड़ी हुई है सभी गाडियों के उपर आप देख सकते हैं यह एक सामाने कोट्यार्ड है जहां पे सामाने लोग रहते हैं और यह हमारी गाड़ी है जिस पे इतनी बर्फ है अब हम सबसे पहले जो काम की शुरुवात हमारी गाड़ी की बर्फ हुटाएंगे ऊसके बाद हम अपना कोई काम शुरू करेंगे तो यहां प VAN f Hungarian करता है ॉइह पर सबसे पहले काम है कि गाड़ी को ढाड़ी कि इतनी मोटी बर्फ है तो उसके पहला का काम ये है कि हम सबसे पहले गाड़ी के अंदर गुसेंगे उसे स्टार्ट करेंगे और जब तक उस दस मिनिट में गाड़ी स्टार्ट होगी उसके बाद हम तब तक हम वर्फ की सफाई करेंगे आप ये देख सकते हैं अंदर एकद़ अंधेरा है क्योंकि गाड़ी में बर्फ जमी होई है बहुँ ज़्यदा ठंड तो नहीं है क्योंकि जब भी बर्फ गिरती है दोस्तों तो बहुँ ज़्यदा ठंड नहीं होती है अभी माइनस टू है माइनस 1.5 दिखा रहा है यहां पे हमको और दोस्तों अब शुरू करते हैं दैनिक काम पहले बर्फ अटाओ हाला कि बर्फ अटाना उतमें कठिन काम नहीं है आप देख सकते हैं इतनी मोटी बर्फ की चादर है क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा ठंड नहीं है बर्फ हटाना बहुत ठंडा तकलीफ दब देता है जब ठंड बहुत ज़्यादा हो माइनस 10 के आसपास हो उसके बाद से थोई तकलीफ होती है अभी तो मैं आप देख सकते हैं मैं सादे हाद से बर्फ टा रहा हूँ मैंने कोई गलफ भी नहीं पैना हुआ है और आपको पहले ही मैंने बताया है कि यहाँ पे गाड़ियों में विंटर टायर्स लगे होते हैं और इस करण यह गाड़ी आसानी से चलती है और अधिकतर लोग यहाँ पे फोर विल ड्राइव गाड़ी चलाना पसंद करते हैं हमारे पास सेदान कार है मगर उसके बावजूद वो फोर विल ड्राइव है तो बर्फ काफी हद तक साफ हो गई है और अब हम अपने काम की और निकल चलते हैं दोस्तों अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगा और आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो जरूर दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और इस चैनल को सबस्क्राइब करें दस्विदानिया